Hello friends, welcome to Divya's kitchen. Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं most popular recipe of any restaurant और वो है paneer do pyaza, जो खाने में इतना टेस्टी होता है कि हम इसे ज़रूर ऑर्डर करते हैं। बट आज वही सब्जी हम अपनी किचन में बनाएंगे और सेम उसी स्टाइल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी वेजिटेबल paneer do pyaza. बट उससे पहले please subscribe my channel and press the bell icon. So let's cook. सबसे पहले पनीर मैरिनेट करते हैं। यहाँ 300 ग्राम पनीर लिया है, जिसमें डाला है नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, थोड़ी सी कसूरी मेथी, लाल मिर्च पाउडर, देगी मिर्च है ये कलर के लिए, एक टेबलस्पून ऑयल, और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सब मसाले पनीर के ऊपर अच्छे से लिपट जाएं। और इसे 10 से 15 मिनट के लिए हम ढककर साइड में रख देंगे। देखिए इस तरह से अच्छे से ये मिक्स हो गया है। 15 मिनट के बाद एक फ्राइंग पैन में मैं ले रही हूँ ऑयल। इसमें हमने अपने पनीर के क्यूब्स को शैलो फ्राई करना है ताकि ये थोड़ा सा टेंडर हो जाए और एक अलग सा फ्लेवर आ जाएगा इस पनीर में जो हमने मसालों से इसे मैरिनेट करा है। देखिए ये ऐसे ही दिखने में बड़े सुंदर लग रहे हैं, बहुत ही टेम्पटिंग लग रहे हैं। और सोचे जब सब्जी बनेगी इस पनीर से वो कितनी टेस्टी होगी। इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर ही करेंगे तब तक जब तक ये हल्का ब्राउन हो जाए चारों तरफ से। बीच बीच में इसे हल्के सॉफ्टली इसे आप टर्न करते रहें ताकि चारों तरफ से अच्छा सा एक कलर आ जाए। ये देखिए इसी तरह से मसालों में ये अच्छे से कुक हो जाएगा। अब सेम पैन में मैंने लिया है बटर, थोड़ा सा अच्छा फ्लेवर आएगा इसके लिए। बटर को मेल्ट कर लेंगे। सेम ऑयल है, खूब सारे मसालों का फ्लेवर है इसमें जो हम बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे। अब इसमें डालेंगे तेज पत्ता और कुछ होल स्पाइसेस जैसे लौंग, इलायची, दालचीनी, ये सब। आप पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं इन सब का, बट होल स्पाइसेस का अलग ही फ्लेवर और टेस्ट होता है। आप हरी इलायची को इस तरह से खोल कर डाल दीजिए। पाउडर है आप पाउडर यूज़ कर लीजिए इसका। अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हम रोस्ट करेंगे ताकि इनका एक फ्लेवर अच्छे से निकल के आए। हाई फ्लेम पर ये बहुत जल्दी जल जाएंगे और मज़ा नहीं आएगा सब्जी में, बर्निंग फ्लेवर आएगा इनका। देखिए इस तरह से आप इसे कुक करते रहिए। अब थोड़ा स्पाइसीनेस के लिए हरी मिर्च आप अपनी मर्जी से ज़्यादा भी कर सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं, बट इन दो मिर्ची से ना फ्लेवर बिल्कुल माइल्ड रहेगा। अदरक लहसुन ये मैंने फाइनली चॉप करके डाला है, आप प्योरे शेप में भी डाल सकते हो। ये टू टेबल स्पून है, ये मिक्स है जिंजर और गार्लिक।
अब इसे भी हम सेम फ्लेम पर ही रोस्ट कर लेंगे ताकि इसका एक अच्छा सा एक फ्लेवर आ जाए हम सब मसालों के बीच में। और अनियन की प्योरी, यहाँ पे दो अनियन थे मीडियम साइज़ के, जिसे मैंने फाइनली प्योरी शेप दी है। हमने यहाँ पर प्यूरी में ही अनियन डालना है। paneer do pyaza का मतलब है दो प्याज नहीं, दो टाइप के प्याज। एक टाइप है ये प्योरी शेप में, सेकेंड टाइप हम आगे चलेंगे। तो सबसे पहले हम इसे अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि हमारा ये जो अनियन प्योरी है ये अच्छे से कुक हो जाए। फ्लेम यहाँ भी हम लो टू मीडियम ही रखेंगे। ये मसाले जितने लो फ्लेम पर रचेंगे ना, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब मसाले हैं मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, गरम मसाला, वही स्पाइसेस जो हम अपने किचन में डेली रूटीन में यूज़ करते हैं। कोई स्पेशल मसाला नहीं होता इसका, बस थोड़ी सी टेक्निक डिफरेंट है जिसे आप फॉलो करके जब ये सब्ज़ी बनाएंगे ना, इसका रिजल्ट जो आएगा वो फिंगर लिकिंग होगा। I can bet on that, सबको बहुत पसंद आएगी। बस आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते रहिएगा और वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि एंड तक इसमें ट्विस्ट है, तभी ये बनेगी paneer do pyaza. देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है स्पाइसेस का इसमें, और अनियन की भी बड़ी अच्छी खुशबू आने लग गई है। अब यहाँ पे लिए है मैंने टमाटो प्योरी। ये तीन टमाटर थे मीडियम साइज़ के, उसकी मैंने फाइनली प्यूरी शेप की है। आपको भी यहाँ प्योरी ही यूज़ करनी है, क्योंकि जो paneer do pyaza की वेजिटेबल होती है उसमें सॉलिड नहीं होता या चंक्स नहीं होते हैं अनियन के या इस टमाटो के। हमने प्योरी शेप में ही मसाला कुक करना है। और फ्लेम रखेंगे हम लो टू मीडियम ही, हाई फ्लेम पे बिल्कुल ये सब्ज़ी कुक नहीं होती, अदरवाइज इसका मज़ा नहीं आता। अब यहाँ पर लिया है मैंने टू टेबल स्पून कर्ड। दही को अच्छे से फेंट के, नॉर्मल घर का दही है, कोई खट्टा नहीं है, नॉर्मल जो रूटीन में हम फ्लेवर यूज़ करते हैं उसी टेक्सचर में बस आप फेंट के आप इसमें मिक्स कर दीजिए, बड़ा अच्छा क्रीमी टेक्सचर आएगा। देखिए दही पड़ते ही सब्ज़ी का कलर और टेक्सचर दोनों ही बदल गए। कितनी टेम्पटिंग है ये, इतने में ही स्वाद लग रही है, बट अभी ट्विस्ट इसका बाकी है। आगे आगे देखिए सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनने वाली है। थोड़ा सा पानी ताकि सब मसाले अच्छे से रच जाएं और कुक हो जाएं, और एक थोड़ी सी ग्रेवी भी हमने बनानी है इसकी, तो इसमें कोई दूध वगैरह नहीं हम डालेंगे, पानी से ही इसकी हल्की ग्रेवी बनेगी। और इसका टेक्सचर वैसे भी थिक होता है इस सब्ज़ी का। देखिए इस तरह से अब सब्ज़ी कुक हो गई है, मसाला हमारा कितना अच्छा कलर आ गया है। ये मैंने डाली है थोड़ी सी शुगर, ताकि जो टमाटर की सब्ज़ी होती है ना उसमें हल्की सी हम शुगर डाल देते हैं तो उससे सब मसालों का फ्लेवर इन्हेंस होता है और बैलेंस हो जाता है उसका टमाटर का। अब यहाँ पे हम डालेंगे स्लाइस्ड अनियन, खूब सारे। ये दो अनियन है, एक हमने यूज़ करा था प्योरे में और एक मैं डाल रही हूँ स्लाइस्ड में। आप यहाँ पर स्क्वायर पीसेस भी यूज़ कर सकते हैं, बट हम रूटीन में हम स्लाइस ही डालते हैं ना, तो इसलिए उसको इतना लोडेड नहीं करके मैंने इसको स्लाइस में ही रखा है।
अब इसे हमने सिर्फ कुक करना है, थोड़ा सा सॉल्ट ताकि ये मसाला अच्छे से कुक हो जाए। हम सॉल्ट पहले भी डाल चुके हैं तो आप उसके अकॉर्डिंगली ही डालिएगा। ये सिर्फ इसलिए डाला है ताकि ये अनियन कुक हो जाए। अब इसे भी हमने ज़्यादा बिल्कुल सॉगी नहीं करना है, क्रंचीनेस इसकी बनी रहे। देखिए अच्छे से मिक्स होके सब्जी का टेक्सचर देखिए, और जो हल्के हल्के अनियन के क्रंचेज आएंगे ना इसमें, वो अलग ही मज़ा देने वाले हैं। आप इसे लिड लगाकर दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लीजिए ताकि जो अनियन है वो अच्छे से टेंडर हो जाए, सॉफ्ट हो जाए। अब देखिए हल्का सा पिंकिश कलर आ गया है अनियन में, अनियन स्लाइसेस में, जो एक बहुत अच्छा एक फ्लेवर देंगे इस सब्जी को। अब पनीर के जो क्यूब्स थे हमने शैलो फ्राई करे थे, अब हम वो एज इट इज़ इसमें डाल देंगे। ये देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं जेंटली। वैसे पनीर हमारा शैलो फ्राई करा हुआ है, ये बिल्कुल टूटेगा नहीं, बट फिर भी handle it with little bit care क्योंकि पनीर है। इसे अच्छे से मिक्स करके अब हम थोड़ी देर के लिए इसे कुक करेंगे, बट उससे पहले थोड़ी सी कसूरी मेथी एक अलग से फ्लेवर के लिए, बहुत अच्छी खुशबू आती है जब हम इनमें कसूरी मेथी डालते हैं ना, एक अलग फ्लेवर दे देती है कसूरी मेथी भी, बड़ा अच्छा एक फ्लेवर होता है। हर, हर एक का मसाले का अपना ही रोल है इस सब्जी में, और वही मसाले हैं जो रूटीन में हम घर में यूज़ करते हैं, बस कैसे कब कहाँ यूज़ करना है वही रहता है, बाकी सब्जी तो वही है। देखिए कितना अच्छा कलर बन गया है। आप इसे बस दो से तीन मिनट के लिए लिड लगा के कुक कर लीजिए, क्योंकि मसाले हमारे कुक हैं, पनीर हमारा कुक है, बस हल्का सा इसे हमने रोस्ट करना था और थोड़ा सा हरा धनिया बिल्कुल गार्निशिंग के लिए। हरा हरा धनिया भी एक बहुत अच्छा एक फ्लेवर देता है, खुशबू देता है सब्जी में। देखिए अच्छे से मिक्स और हो गई है हमारी सब्जी तैयार। सर्विंग के लिए भी रेडी है, खाने के लिए भी रेडी है। बस दो से तीन मिनट के लिए कुक करा है। देखिए इसके बबल्स देखिए, कलर देखिए इस सब्जी का, कितना बढ़िया कलर है। यही सब्जी है paneer do pyaza, जिसके लिए हम कितना पैसा खर्च करते हैं मार्केट में। आज ये सब्जी आप अपनी किचन में बनाएंगे ना, हर कोई यही पूछेगा कौन से रेस्टोरेंट से मंगवाई है सब्जी। तो आप भी प्राउडली कहिएगा आज ये सब्जी हमने घर में बनाई है। प्लेटिंग करते हैं। आप देखिए इसमें बिल्कुल ऑयल नहीं आ रहा है क्योंकि हमने बहुत कम ऑयल यूज़ करा है। कोई मक्खन मलाई कुछ नहीं है इसमें कि हमने उसमें खूब अच्छे से डाल दिया है। अब टेक्सचर, कलर, कॉम्बिनेशन, खुशबू है ना लाजवाब, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। आप ज़रूर बनाइएगा इसे नान, पराठा, सिंपल चपाती जिसके साथ खाना पसंद करें। आप खाइए, खिलाइए और ज़रूर इंजॉय कीजिए। और मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको और आपकी फैमिली को ये सब्जी कैसी लगी। ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you. Thanks for watching Divya's Kitchen and stay at home, stay healthy and stay fit. Thank you. Thanks you so much.